Hello dosto, आप सबका स्वागत है d_education के youtub chanal पर। आज फिर हम लोग सेशन नंबर 17 के साथ जुड़ चुके हैं, जिसमें कि science के 25 क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। और हम लोग प्रत्येक रात्रि 9 बजे जुड़ते हैं, जो एमसीक्यू सेशंस के रूप में होता है। तो एक बार सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए, सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए और इस सेशन को स्टार्ट कर दिया जाए। तो जल्दी जल्दी से जुड़िए। कौन कौन से क्वेश्चंस बने आज देखने वाले हैं, तो सब लोग जल्दी से जुड़ जाइए। एक मिनट तक वेट कर लिया जाए सभी लोगों का और उसके बाद क्वेश्चंस को स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो आज कुछ लोग थे जो कि सुबह में नहीं जुड़े थे, तो आप लोग 8 बजे भी जुड़िए। 8 बजे आप लोगों के लिए एमसीक्यू सेशंस के रूप में जीए और जीके, जीए और जो जीए जीएस है, जीके जीएस का आपको स्टैटिक्स जीके जीएस का सेट चलाया जा रहा है सुबह 8 बजे। तो आप लोग 8 बजे भी जुड़िए, जिसमें कि 30 क्वेश्चंस होते हैं। 30 क्वेश्चंस में आपको 20 क्वेश्चन आपको जीके जीएस और स्टैटिक्स का मिलेगा और 10 से 12 क्वेश्चन जो होंगे करंट अफेयर्स के होते हैं। तो सभी लोग, आप लोग भी सुबह वाले सेशंस में 8 बजे वाले में जुड़ने का प्रयास करिए और आप लोग भी बेनिफिट को उठाइए, फ़ायदा उठाइए जुड़ के। तो सभी लोग जल्दी से जुड़ जाते हैं, सभी लोग जल्दी से जुड़िए और उसके बाद स्टार्ट कर देते हैं। 10 सेकंड और इंतज़ार करते हैं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। तो फटाफट से सभी लोग जुड़ जाइए, फटाफट से सभी लोग जुड़ेंगे ताकि सेशन को आगे बढ़ाया जा सके। तो सभी लोग जल्दी से एक बार जुड़ जाइए और सभी लोग को शेयर कर दीजिए ताकि जल्दी से लोग जुड़ जाएं। चलिए आज के सेशंस में क्या देखने वाले हैं, देखिए यह होता है super 25 क्वेश्चंस होते हैं। 25 क्वेश्चन में आपको फिजिक्स के क्वेश्चंस मिलेंगे देखने को। फिजिक्स के 8 क्वेश्चन होंगे, केमिस्ट्री के आपको 9 क्वेश्चन और बायो के आपको 8 क्वेश्चन देखने को मिलेगा आज के सेशंस का। यह सेशंस नंबर 17 है। आज लगातार हम लोग 17 दिनों से लगातार सेशंस को चला रहे हैं, जो कि प्रत्येक रात्रि 9 बजे जुड़ते हैं और एमसीक्यू सेशंस के रूप में करते हैं, जो कि आपके लिए उपयोगी होगा। जो आने वाले ग्रुप डी के एग्जाम हैं उनके लिए सबसे उपयोगी होगा, क्योंकि इसमें ग्रुप डी के लेवल के क्वेश्चंस को शामिल किया गया है। तो आप लोग जुड़े रहिए। आप लोगों को पोल में आंसर करना है, आपको पोल दिया जाएगा, पोल में सभी लोगों को आंसर करना है ए बी सी डी। पोल का वेट कर लेंगे, थोड़ा सा थोड़ा सा वेट करके पोल में सभी लोग पोल में ही आंसर करेंगे। जिनके पास पोल नहीं आ रहा होगा वे लास्ट में आंसर करेंगे पोल के एंड होने के बाद, या थोड़ा सा वेट करके वो भी करेंगे, लेकिन सभी लोग पोल में ही आंसर करेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, सेट नंबर 17 का यह है आज का पहला क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन में बताना है आपको, पोल दिया जा रहा है, बताइए कि गोलाकार दर्पण में फोकस दूरी होता है वक्रता त्रिज्या के दुगुनी, वक्रता त्रिज्या का तिगुनी, वक्रता त्रिज्या की आधी या वक्रता त्रिज्या के बराबर। बताइए कि जब गोला दर्पण होता है, गोलाकार दर्पण होता है तो फोकस दूरी होता है, बताइए क्या होता है? आधी होता है, दुगनी होता है, तिगुनी होता है या बराबर होता है? तो सभी लोग इसका आंसर करेंगे। पोल दिया जा रहा है, पोल में आंसर करिए सभी लोग। और चैट में कोई चिट चैट फालतू का नहीं करेगा, आराम से पढ़ते रहिए, ध्यान से डिस्कशन सुनिए, क्वेश्चन का आंसर दीजिए, चिट चैट नहीं करना है क्योंकि आपको फोकस होकर केंद्रित होकर पढ़ना है, क्योंकि यह वैकेंसी आपका एक लाख, एक लाख से अधिक सीटों का है, तो इस बार ग्रुप डी को पार कर लेना है। तो यह रहा पहला क्वेश्चन का आंसर। तो कहेगा कि गोलाकार दर्पण की फोकस दूरी जो होती है उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती, आधी होती है, क्योंकि वक्रता केंद्र जो होता है और फोकस यहाँ पे और कोई दर्पण यहाँ पे होता है, तो वक्रता केंद्र से ध्रुव के बीच की दूरी को वक्रता त्रिज्या, जबकि फोकस से ध्रुव के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहा जाता है। और वक्रता त्रिज्या जो होता है फोकस दूरी, वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी का दुगुना, जबकि फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या के आधी होती है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरे नंबर क्वेश्चन को बताइए कि बिल्कुल मंद श्रव्य ध्वनि की तीव्रता स्तर क्या होगी, मतलब कि बिल्कुल मंद है तो ध्वनि की तीव्रता स्तर कितनी होगी। आंसर करिए, 100 डेसिबल, 0 डेसिबल, 10 डेसिबल, 25 डेसिबल। आंसर कीजिए पोल में सभी लोग, जो पोल दिया जा रहा है उस पोल में आपको आंसर करना है, तो सभी लोग आंसर करिए इसका, सभी लोग आंसर करेंगे पोल में जो दिया जा रहा है पोल में आंसर करिए। आप लोग समय से जुड़िए क्योंकि समय से स्टार्ट किया जा रहा है तो समय से आप लोग क्या करिए, जुड़िए। चलिए, अगर कहें कि बिल्कुल मंद श्रव्य ध्वनि ना, तो बिल्कुल मंद श्रव्य ध्वनि का जो तीव्रता स्तर होता है वे होता है 0 डेसिबल। कितना होता है? 0 डेसिबल। अगर ध्वनि की अगर बात कहा जाए तो ध्वनि के तीन लक्षण होते हैं, ध्वनि के तीन लक्षण होते हैं, जिसमें पहला होता है तीव्रता। क्या होता है? तीव्रता, तारत्व और गुणता। यह क्या है? ध्वनि के तीन लक्षण हैं, तीव्रता, तारत्व और गुणता। तीव्रता को इंटेंसिटी कहते हैं, इंटेन, इंटेंसिटी कहते हैं।
इंटेंसिटी कहते हैं। तरत्व को पिच कहते हैं, तरत्व को पिच कहते हैं और गुणता को क्वालिटी कहते हैं। तो यह ध्वनि के तीन लक्षण होते हैं। कौन कौन से होते हैं? तो ध्वनि के तीन लक्षण, तीव्रता, तारत्व और गुणता। तीव्रता के कारण कोई ध्वनि तेज या धीमा सुनाई देता है, तो कहेंगे कि तेज या धीमा सुनाने का कारण जो होता है उसका तीव्रता है, होता है। जबकि ध्वनि कोई मोटा सुनाई देता है और कोई पतला सुनाई देता है, उसके कारण से तरत्व का। जबकि गुणता कहा जाता है कि समान आवृत्ति और समान तीव्रता और समान तारत्व के, समान तीव्रता भी हो और समान तारत्व के दो ध्वनि को जब एक साथ बजाया जा रहा हो और उनके बीच का जो, उनके बीच जो हम अंतर स्पष्ट करते हैं वह होता है गुणता। फिर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि जो तीव्रता है, तीव्रता किस पे निर्भर करता है? तो तीव्रता किस पे निर्भर करता है? तो तीव्रता जो होता है, जो इंटेंसिटी होता है, वे आयाम के वर्ग के समानुपाती होता है। तो कहेंगे कि इंटेंसिटी समानुपाती होता है जो आयाम होता है उसके, तो कहेंगे कि जो तीव्रता होता है उसके आयाम के समानुपाती होता है। मतलब कि जिसका आयाम ज़्यादा होगा, जिसकी आयाम अधिक होगी उसकी तीव्रता क्या होगी, अधिक होगी। तो आपसे पूछता है कि तीव्रता किस पे निर्भर करता है, तो उसके आयाम पर, और आयाम के क्या होते हैं, समस्था समानुपाती होता है। जबकि तारत्व किस पे निर्भर करता है, तो तारत्व कहा जाता है कि तारत्व जो होता है उसके जो ध्वनि का तारत्व होता है, जो तारत्व होता है, तारत्व मतलब कि जो पिच होता है, क्या होता है, पिच होता है, यह आपके आवृत्ति पे निर्भर करता है। किस पे निर्भर करता है, आवृत्ति पे। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि तीव्रता किस पे निर्भर करता है, तो आयाम पे। जबकि तीव्रता किस पे निर्भर करता है, तो उसके आवृत्ति पे निर्भर करता है। और इसी तीव्रता के कारण, मतलब कि आवृत्ति के कारण, तरत्व के कारण आपको ध्वनि मोटा या पतला सुनाई देता है। आपसे क्वेश्चन पूछा था तीव्रता से कि कि बिल्कुल मंद ध्वनि की तीव्रता स्तर है तो कितना जी मंद है, बिल्कुल मंद है। यहाँ पे आंसर साफा बोल रहा है कि बिल्कुल मंद, तो बिल्कुल मतलब कि जीरो डेसिबल। तीव्रता का अगर एसआई मात्रक कहा जाए तो तीव्रता का एसआई मात्रक होता है, तीव्रता का एसआई मात्रक होता है माइक्रोवाट प्रति मीटर स्क्वायर। क्या होता है, माइक्रोवाट प्रति मीटर स्क्वायर। क्या होता है, माइक्रोवाट प्रति मीटर स्क्वायर होता है। जबकि तीव्रता का व्यवहारिक अगर मात्रक की बात कहा जाए कि व्यवहारिक मात्रक क्या है, तो व्यवहारिक मात्रक होता है डेसिबल।
तीव्रता का एसआई मात्रक माइक्रोवाट प्रति मीटर स्क्वायर और व्यवहारिक मात्रक पूछे क्या होता है तो डेसीबल होता है। डेसीबेल जो होता है बेल का दसवां भाग होता है। किसका भाग होता है? बेल का दसवां भाग होता है। तो आपसे पूछे कि बेल का दसवां भाग क्या है? डेसीबेल होता है। तो यह आपके थे ध्वनि की तीव्रता का एसआई मात्रक क्या होता है? व्यवहारिक मात्रक डेसीबेल, जबकि एसआई मात्रक माइक्रोवाट प्रति मीटर स्क्वायर होता है। ठीक है, अब आपको कुछ बताता है, जैसे कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार कहा गया है कि 45 डेसिबल तक के ध्वनि मनुष्य के कान के लिए हानिकारक नहीं है। मतलब कि डब्ल्यू एच ओ ने बताया कि आपका 45 डेसिबल तक अगर ध्वनि है तो आपके कान के लिए हानिकारक नहीं है, जबकि पन, जो पंचानवे से 100 डेसिबल के बाद कान बाद ध्वनि के कान के लिए हानिकारक होता है। मतलब कि आपके 45 तक के जो ध्वनि होंगे नहीं होंगे हानिकारक, जबकि पंचानवे से 100 के बीच का जो ध्वनि होगा, डेसिबल का जो ध्वनि होगा, वे आपके कान के लिए हानिकारक होते हैं। फिर पूछता है कि आप फुसफुसाहट में बात कर रहे हैं तो फुसफुसाहट में ध्वनि की डेसिबल मतलब ध्वनि की तीव्रता कितनी होती है। जब हम फुसफुस बात करते हैं तो उस समय कितना डेसिबल होता है, तो 15 से 20 डेसिबल होता है। जबकि साधारण बातचीत में कितना होता है तो 30 से 40 डेसिबल होता है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको दो नंबर से देखने को मिलता है। जबकि तारतम्य से मोटा पतला इसीलिए आता है कि मच्छर का भिनभिनाहट क्या होता है, तेज होता है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, बताना है कि कौन सा प्रभाव विद्युत के कारण नहीं होता है। तीसरा नंबर का आंसर करिए, चुंबकीय प्रभाव, रासायनिक प्रभाव, ऊष्मीय प्रभाव या संकुचन प्रभाव। तीनों में से कौन सा प्रभाव है जो विद्युत के कारण नहीं होता है, यानी विद्युत के कारण से नहीं होता है। आप लोग इसका आंसर करिए पोल में। तीसरा नंबर का पोल में आपको आंसर करना है। बताइए तीसरा नंबर का आंसर करिए जल्दी से सभी लोग कि कौन सा प्रभाव विद्युत के कारण नहीं होता है। भाई इस बार नहीं होगा ग्रुप डी तो कब होगा, सोचो। एक लाख वैकेंसी है, एक लाख में अगर हम लोग ध्यान से हर रोज़ प्रैक्टिस करें, रोज़ अगर 25 दिन में, अगर एक दिन में 25 क्वेश्चंस को इसमें और 30 क्वेश्चन इसमें सुबह वाले में, टोटल क्वेश्चन हो गया 75। अगर 75 को अगर तीन से 30 दिन की अगर बात कहा जाए, अभी तो एक महीना कैसे मिलेगा, 30 दिन अगर मिले तो 30 से अगर गुणा करिएगा तो तीन पाँच पंद्रह, तीन सात इक्कीस, एक बाईस, यानी कि 2250 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि आपको करने के लिए मिलेंगे। उसके साथ साथ इसमें डिस्कशन प्रत्येक क्वेश्चन से कम से कम 5 डिस्कशंस मिलता है, तो और कर लीजिए इसमें, इसका 5 और कर लीजिए, मतलब कि हम लोग कुल मिला के एक दो हज़ार क्वेश्चन तो ऐसे ही देख लेने वाले हैं। और प्रत्येक एक महीना में एक दो हज़ार क्वेश्चंस को देख लेंगे तो जब एक दो हज़ार क्वेश्चन देख लेंगे तो क्वेश्चंस कहाँ से रहेगा। इसीलिए आप लोग जुड़े रहिए हमेशा क्वेश्चन के साथ कि कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं। तो यह क्वेश्चन जो है इसका राइट आंसर बताइए कि क्या होगा।
चलिए, कौन सा विद्युत के कारण नहीं है, मतलब विद्युत के प्रभाव के कारण नहीं है, तो विद्युत के प्रभाव के कारण में जो नहीं होंगे वे कौन कौन से नहीं होते हैं, तो बताइए कौन कौन से होते हैं उसको छाटिए। तो विद्युत धारा के कौन कौन से होते हैं, देखिए विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का गुण होता है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का गुण देखने को आपको मिलता है, तो कहेंगे कि ये होता है। विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव का भी होता है, विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का भी होता है, और एक और प्रभाव होता है जिसको कि हम गैस आयनीकरण के प्रभाव कहते हैं। कौन? गैस आयनीकरण का प्रभाव। यह विद्युत के प्रभाव से चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है, ऊष्मीय प्रभाव, रासायनिक प्रभाव और गैसीय आयनीकरण के प्रभाव भी विद्युत के प्रभाव को देखने को मिलता है, जबकि संकुचन को देखने को नहीं मिलता है। आपसे नहीं पूछा था, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अच्छा, चुंबकीय प्रभाव की अगर बात कहा जाए तो चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने किया था? तो चुंबकीय प्रभाव की खोज ओरेस्टेड के द्वारा किया गया था। पूछे कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने किया था? तो ओरेस्टेड। कौन है? ओरेस्टेड के द्वारा, ओरेस्टेड। और जबकि विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव की खोज जूल साहब ने किया था। विद्युत धारा के खोज, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज ओरेस्टेड, जबकि विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव की खोज जूल ने किया था। किसने किया था? तो जूल ने किया था। और आपसे कभी कभी पूछता है, जैसे इसी ऊष्मीय प्रभाव पर आपको एक सूत्र याद होगा, बताते हैं, ध्यान से भागिएगा मत, कि जो ऊष्मीय प्रभाव है इसी पर आपको एक सूत्र देखने को मिलता है, एच बराबर एच बराबर I square R T, H बराबर आई स्क्वायर आर टी विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव है। इसी को फिर लिखता है कभी कभी एच बराबर, क्योंकि पी टी, क्योंकि आई स्क्वायर आर बराबर क्या होता है पी टी, तो इसको क्या लिखता है कि पी टी। क्यों होता है? क्योंकि V बराबर I R होता है, V बराबर I R होता है, P बराबर V बराबर I R होता है, ऐसे निकलता है। और एक होता है यहाँ से देखिए क्या होता है, तो पी आर निकल गया, आई निकल गया, और यहाँ से निकलता है तो एच बराबर पी टी होता है, पी यहाँ पे क्या है पावर है, एक होता है एच बराबर V square by T by R, एक एच बराबर आता है वी आई टी. ये आपके सूत्र याद रखना है, एच बराबर I square R T, H बराबर पी टी, एच बराबर वी स्क्वायर आर, एच बराबर वी आई टी, यह विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पे होते हैं। तो आपसे कुछ उपकरण पूछता है कि विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पे कौन कौन से उपकरण काम करते हैं, तो जैसे आयरन, आयरन जो है विद्युत प्रेस होता है, हीटर होता है, ये सारे के सारे क्या हैं, तो विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव को, विद्युत धारा को लेकर ऊष्मा देता है। जैसे कि हम जो इलेक्ट्रिक आयरन होता है उसमें विद्युत के लेकर क्या करते हैं, ऊष्मीय प्रभाव करते हैं। हीटर भी क्या करता है, विद्युत लेकर ऊष्मीय प्रभाव देता है। तो ये सारे के सारे क्या थे आपके विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव। जबकि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को जो ओरेस्टेड साहब ने खोजा था उसके कुछ उपकरण आते हैं, जैसे कि गैल्वेनोमीटर, आमीटर, वोल्ट मीटर, विद्युत घंटी, पंखा, मोटर, ये सारे के सारे जो हैं किसके सिद्धांत पे कार्य करते हैं? तो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव पे करते हैं। जबकि विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव पे कुछ उपकरण आपको देखने को मिलता है, जैसे कि बैटरी जो सेल होता है, विद्युत लेपन में जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग किया जाता है, धातु के निष्कर्षण में, विद्युत मुद्रण में, ये सारे के सारे में आपको रासायनिक प्रभाव देखने को मिलता है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको मिलते हैं देखने को। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौथे नंबर क्वेश्चन को बताइए, पोल में आंसर करिए कि 200 इकाई की कोई ऊर्जा है, क्या है? 200 इकाई ऊर्जा की खपत होती है और जूल में बताइए कि यह ऊर्जा कितनी होगी। सभी लोग चार का आंसर करेंगे कि कितना होगा, कितना जूल खपत करेगा। चौथा का आंसर करिए सभी लोग पोल में। जिनके पास पोल लेट से पहुंच रहा है थोड़ा सा वेट करके, पोल का वेट करके पोल में ही आंसर करें। ज़्यादा जल्दी में देने में नहीं रहिए कि जल्दी आंसर दे देंगे तो मेरा जल्दी सही हो जाएगा, तो थोड़ा सा वेट करके पोल का तभी करिए। अगर ज़्यादा लेट हो रहा है तब बोलिए कि पोल नहीं आ रहा है, अन्यथा सभी के सभी लोग पोल में आंसर करें ताकि आपकी वास्तविकता की पता चले कि कौन कितना सही कर रहा है, क्योंकि इससे भेड़िया धसान नहीं होता है कि भेड़ कैसे चल रही है, एगो भेड़ गई तो ओकरा पीछे पीछे सब भेड़ गई, ऐसा नहीं करना है। चलिए, अगर एक घर में एक महीना में 200 इकाई ऊर्जा खपत होती है तो जूल में कितना है? आपको पता है कि एक यूनिट में मतलब कि एक इकाई जब खत्म खपत होता है तो उसमें होता है तीन दशमलव छः गुणे दस के पावर छः जूल होता है। जबकि 200 जूल है तो 200 को क्या करना है, गुणा कर देना है तीन दशमलव छः गुणे दस के पावर छः। आई दो गो जीरो खाती इस पे क्या करिए, दो गो छः गो है तो कितना हो जाएगा, आठ गो। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो दो तो रहेगा और दो को इसमें गुणा कर दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवन पॉइंट टू गुणे दस के पावर आठ जूल, क्योंकि यह दो जीरो उठ, उठ के कहाँ आ गया यहाँ पे, तो यह क्या है, तो सेवन पॉइंट टू गुणे दस के पावर छः जूल इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर सेवन पॉइंट टू गुणे दस के पावर छः आठ जूल हो जाएगा। यह चौथे नंबर का सी राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पांचवा नंबर, एक कार की उच्च गति से चल रही है तो यह किस ऊर्जा में, इसमें कौन सी ऊर्जा सही होगी? आप लोग पोल में आंसर करिए सभी लोग। भाई सोचिए कि अगर नहीं पढ़ेंगे हम लोग तो क्या करेंगे। अगर पढ़ते हैं तो जॉब होगा, जॉब होगा तो कुछ लोग पहचानेंगे, कुछ लोग जानेंगे और पूछ भी होगा, अन्यथा समाज में कौन पूछता है? समाज में बेरोजगार को कौन पूछ रहा है? कोई पूछता है? वही जिसका जॉब हो गया देखिए कितना पूछ रहा है, बचवा कहिया आइला, तो एक बार है कि पढ़ते रहिए और रोज़ प्रैक्टिस करते रहिए। तो इसी तरह अगर लगातार मेहनत में लगे रहिएगा, लगातार बने रहिएगा, तो इस बार पक्का होने वाला है, सभी लोगों का होगा जो कि मेहनत करते हैं। चलिए, अगर एक कार में उच्च गति के चाल से चल रही है तो किस ऊर्जा में है? तो सबको पता है उच्च गति से चल रही है और गति के कारण जो ऊर्जा आता है उसको हम क्या बोलते हैं? गति ऊर्जा बोलते हैं। इसमें कोई डिस्कशंस की नहीं है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। यदि कार्य का मान धनात्मक हो तो जिस निकाय पर कार्य हो रहा है उसका ऊर्जा ह्रास से होगा, उसका मान शून्य होगा, वह नियत रहेगा या उसकी ऊर्जा में वृद्धि होगी। बहुत मस्त क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन इसको ले लीजिए क्योंकि यह सबसे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। और देखते हैं इसमें कितने लोग सही कर पाते हैं, कितने परसेंट लोगों का सही आंसर आ रहा है पोल में, कौन कौन से लोग कितने परसेंट लोग सही कर रहे हैं छठवां का। तो देखते हैं कितने लोग सही करते हैं। आंसर करिए सभी लोग, सभी लोग आंसर करेंगे पोल में। पोल नंबर, यह क्वेश्चन नंबर छठवां है, छठवां का आंसर करिए ए बी सी डी। भाई मेरे जल्दी मत करिए, जल्दी में मत कीजिए, आंसर सोच समझ के पोल में आंसर करिए, सोच लीजिए पोल में आंसर करके उसके बाद इंड पोल करेंगे। जब सभी लोगों का देख लेते हैं कि सभी लोग वोटिंग कर लेते हैं तो इंड पोल करते हैं, तो उसमें आप लोग नहीं तो थोड़ा समय से सभी लोग दीजिए। देखिए आपको पूछ रहा है कि कार्य का मान धनात्मक हो जिस निकाय पर वह कार्य हो रहा होगा उसकी ऊर्जा में वृद्धि होगी, उसकी ऊर्जा में क्या होगी? वृद्धि होगी। ध्यान से सुनिएगा, कहा जाता है कि ऊर्जा एक ऐसा कारक है, ऊर्जा क्या है? एक ऐसा कारक है जो कार्य करने के लिए आवश्यक होता है। ऊर्जा एक ऐसा कारक है जो कार्य करने के लिए आवश्यक होता है, अतः जिस कारण से किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता आ जाए, किसी भी कारण से किसी कार्य में करने की क्षमता आ जाए उसे उसका ऊर्जा कहते हैं। फिर से ध्यान से सुनिए कि ऊर्जा एक ऐसा कारक है जो कार्य करने के लिए आवश्यक होता है, अतः जिस कारण से किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता आती है उसे ऊर्जा कहते हैं। अर्थात यदि कार्य का मान धनात्मक है तो निकाय पर हो रहे कार्य में ऊर्जा की वृद्धि होगी, क्योंकि वह धनात्मक बढ़ रहा है। जब वह धनात्मक दिशा में है, कार्य धनात्मक हो रहा है, इसका मतलब कि उसकी ऊर्जा में वृद्धि हो रहा है, तभी तो वह बढ़ रहा है। तो कहेंगे कि यदि कार्य का मान धनात्मक हो तो जिस निकाय पर कार्य हो रहा होगा उसका ऊर्जा वृद्धि हो जाएगा, इसलिए इसका राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। इसी के साथ अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर। सातवां नंबर क्वेश्चन, एफ बराबर एम ए, न्यूटन का कौन सा नियम है? इसमें फर्स्ट नियम, सेकेंड नियम, थर्ड नियम या फोर्थ नियम बताइए। इसमें सभी के सभी लोगों का पोल में 100% आंसर होना चाहिए। उसके साथ साथ जितने भी लोग जुड़े हैं सबका आंसर होना चाहिए, जितने लोग होंगे सबका पोल में आंसर होना चाहिए और सभी का सही 100% देखना चाहते हैं कि क्या इसका भी लोग 100% आंसर दे पाते हैं या नहीं दे पाते हैं। यही सब क्वेश्चन तो आपको 100% सही करना ही होगा। तो बताइए ए बराबर एम ए न्यूटन के किस नियम के रूप में जाना जाता है? आंसर करिए सभी लोग पोल में। क्या भाई आंसर करो सभी लोग। चलिए, अगर ए बराबर एम ए की अगर बात कहा जाए तो यह न्यूटन का दूसरा नियम है। आपको पता है कि न्यूटन के पहले नियम से आपको बल का परिभाषा जबकि दूसरे से बल का व्यंजक प्राप्त होता है। तो आपका एफ बराबर एम ए जो होता है वे न्यूटन के दूसरे नियम से प्राप्त होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते आठवें नंबर, किस सिद्धांत के अनुसार कोई रॉकेट अंतरिक्ष में कार्य करता है? यह रिपीटिंग क्वेश्चन है, अभी तीन चार दिन पहले या दो दिन पहले इस क्वेश्चन को कराया गया इसी प्रकार के क्वेश्चन को। तो बताइए कि सिद्धांत के अनुसार कोई रॉकेट अंतरिक्ष में कार्य करता है? A B C D. Poll में आंसर करिए सभी लोग, पोल में आंसर करिए सभी लोग। ए बी सी डी आठ का क्या आंसर होगा? आठ नंबर का आंसर क्या होगा बताइए आप सभी लोग। चलिए, अगर इसकी अगर बात कहा जाए कि किसके सिद्धांत के अनुसार कोई रॉकेट अंतरिक्ष में कार्य करता है तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे कार्य करता है। एक दिन इसको डिस्कस किए थे। और न्यूटन का तीसरा नियम जो होता है इस पे कार्य करता है। जब लिटमस का विलयन न तो अम्लीय हो और न क्षारीय हो तो कैसा रंग दिखाएगा बताइए आप सभी। ना अम्लीय होई और ना क्षारीय होई तो कैसन दिखाई बताओ सब। भाई मेरे पढ़ते रहिए, इस बार इतना पढ़ो इतना पढ़ो कि अगर साठ किलो का है तो तुम्हारा वेट पैंतालीस किलो का आ जाए, कम से कम पंद्रह किलो वेट घटा दो। जिसका अस्सी किलो है वह घटा के साठ किलो पे आ जाए। इतना पढ़ो कि कुछ भी ध्यान न रहे, सिर्फ पढ़ते रहो, दिन भर पढ़ो, पढ़ते रहो। इस बार जो रेलवे है उसमें आपके एनटीपीसी भी है, एनटीपीसी में भी है, उसके बाद ग्रुप डी भी है, और अभी जस्ट तुरंत आने वाला है रेलवे ड्राइवर का भी वैकेंसी आएगा तो उसमें। तो आज अगर महीना दो महीना लगातार तीन महीना मेहनत कर देता है तो काल दिन बढ़िया कन्या मिलेगी। कैसी कन्या मिलेगी? तो बहुत सुघर सागर कन्या मिलेगी, समझ जाना। और फिर तो समझबे करता है कि जिसकी कन्या सुंदर होगी वही ना मोटरसाइकिल पे घुमाएगा जी। चलिए, अगर जिस लिटमस के विलयन में न तो अम्लीय हो न ही क्षारीय हो तो इसका रंग क्या होगा? तो इसका जो रंग होता है बैगनी हो जाता है। अम्ल होगा लाल कर देगा, अम्ल जो होता है, अम्ल जो होता है लिटमस को लाल कर देता है। अम्ल लिटमस को क्या कर देगा? लाल कर देगा। क्षार जो होगा नीला कर देगा। क्षार जो होगा क्या करेगा? इसको नीला कर देगा। तो कहेंगे कि क्षार नीला करता है, अम्ल जो होता है लाल करता है। अम्ल लाल करता है, क्षार नीला करता है। और जब न अम्लीय हो और न क्षारीय हो तो जो लिटमस होता है वह बैंगनी रंग का होता है। और फिर क्वेश्चन आपसे बनता है कि लिटमस किससे प्राप्त किया जाता है? तो थैलोफाइटा संघ के, थैलोफाइटा संघ के जो जंतु, थैलोफाइटा संघ के जो पादप होते हैं लाइकेन प्राप्त होता है। तो थैलोफाइटा संघ का जो लाइकेन होता है उससे लिटमस प्राप्त किया जा सकता है। तो ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और जो थैलोफाइटा होता है उसमें थैलोफाइटा में शैवाल, कवक और लाइकेन आते हैं, तो लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है और यह प्राकृतिक सूचक होता है। तो प्राकृतिक सूचक में लिटमस आता है, फियोफेनिथिलीन आता है और क्या आता है, तो लाल गोभी आता है, लाल पात गोभी आता है। ये सारे के सारे क्या है, प्राकृतिक सूचक हैं जो कि बता चुके हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सर बताइए कि एक परमाणु है गंधक, आर्गन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, इसमें से राइट आंसर्स क्या होगा? सभी लोग बताएंगे कि इसका राइट आंसर्स क्या होगा। ए बी सी डी, बताइए कि इनमें राइट आंसर्स क्या होने वाला है। दस का आंसर करिए सभी लोग, फटाफट से चल रहे हैं, आपका सेशन खत्म कर दिया जाएगा समय से और समझते चलेंगे। जल्दी क्या है, दस बजे तक जाएंगे, साढ़े दस बजे तक जाएंगे, एक घंटा फिर पढ़ के सुतेंगे, यहाँ से सेट बना के फिर एक घंटा पढ़िए, साढ़े ग्यारह बारह बजे तक सुतिए आराम से, फिर सुबह जागिए छः बजे, फिर छः से आठ पढ़िए, फिर आठ बजे टेस्ट दीजिए, आठ से नौ, फिर खाना खाइए दस बजे, ग्यारह बजे फिर सेट मारने आइए, फिर खाना खा के जाइए तीन बजे, फिर पढ़िए, फिर क्यूज में आइए पढ़िए, पढ़ते रहो दिनों भर। अपना आप को इतना बिजी रखो कि बगल वाली का ध्यान ना आए या जो साथ वाली है उसका ध्यान ना आए, इतना पढ़ो कि भूल जाओ कि किसी और को भी है, इतना पढ़ो कि किसी का ध्यान में न रहे कि कौन क्या है। चलिए एक परमाणु की अगर बात कहा जाए तो देखिए गंधक है, गंधक सल्फर होता है, सल्फर को एस एट, हाइड्रोजन को एच टू लिखा जाता है, जबकि ऑक्सीजन को ओ टू लिखा जाता है और आर्गन को ए आर लिखा जाता है, मतलब आर्गन।
और एक परमाणु कहा जाता है। इसमें गंधक के कितने, सल्फर के आठ परमाणु हैं। जब आठ परमाणु होंगे तो यह बहुपरमाणुविकता कहलाएगा। हाइड्रोजन में दो गो है तो कहेंगे द्विपरमाणुविक है, ऑक्सीजन में दो गो है तो कहेंगे द्विपरमाणुविक है, जबकि आर्गन सिर्फ ए आर लिखता है और आर्गन में एक परमाणु है, इसलिए इसको कहेंगे कि आर्गन एक परमाणु होता है। क्योंकि जितने भी अक्रिय गैस है, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सारे के सारे सिंगल रूप से रहते हैं, ये किसी के साथ नहीं रहते हैं। तो जो ए आते हैं सभी के सभी एक परमाणु में आते हैं। जबकि गंधक का सूत्र एसेट होता है, हाइड्रोजन का एच टू होता है, ऑक्सीजन का ओ टू होता है। तो इसमें कितने परमाणु, दो गो, इसमें दो गो, इसमें आठ गो, इसमें अकेले है, तो कहेंगे कि सिंगल परमाणु है, यानी एकल परमाणु होता है। अगले क्वेश्चन को और बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर। जल और अन्य पदार्थ से रंगीन अशुद्धि को बुरी गंधों से अवशोषित करने के लिए कार्बन के किस अपरूप का उपयोग किया जाता है, बताइए। ग्यारह नंबर का, ग्रेफाइट का, कोक, कोयला का, चारकोल, कार्बन ब्लैक का। आंसर करिए ग्यारह का पोल में, ग्यारह नंबर का पोल में आंसर करिए। टीवी पे प्रचार देता है, एक पॉन्ड्स का आता है, पॉन्ड्स का एक प्रचार देता है, पॉन्ड्स जो फेसवाश आता है उसमें देता है प्रचार। कौन सा प्रचार देता है? कहता है कि यह इस युक्त का फेसवॉश है जो कि आपके अंदर की गंदगी को खींच लेता है। तो क्या बोलता है? तो वह कहता है कि चारकोल युक्त पॉन्ड्स, जो पॉन्ड्स है, कहता है कि चारकोल युक्त यह फेसवॉश बनाया गया जो कि आपके अंदर की गंदगी को खींचता है। तो यह जो है आपसे पूछा कि जल एवं अन्य रंगीन औषधियों को बुरी गंधों और अवशोषित करने के लिए कार्बन को किस अपरूप का उपयोग किया जाता है, मतलब कि औषधियों को और रंगीन औषधियों को हटाने के लिए किसका, तो चारकोल का उपयोग किया जाता है। चारकोल देखिए कैसे प्राप्त किया जाता है। तो चारकोल जो होता है लकड़ी को जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, मतलब कि ऑक्सीजन नहीं रहे, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में उसके जलवाष्प को भी निकाल दिया जाए, उसमें जो लकड़ी है उससे जलवाष्प के मात्रा को भी क्या कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है। तो जो उसमें बचता है वह होता है आपका क्या होता है, तो कहता है कि जब लकड़ी या कोयले के काष्ठ को जब चारकोल को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में गर्म करके वहाँ से जल की अनुपस्थिति भी हटा दिया जाता है जब चारकोल बनता है। तो आपको ढेर नहीं याद रखना, याद रखना कि चारकोल जो होता है आपको अशुद्धि हटाने के रूप में प्रयोग किया जाता है। और प्रचार में याद रखेंगे आता है पॉन्ड्स का, देखिएगा कभी कभी पॉन्ड्स का प्रचार देता है, यह चारकोल युक्त पॉन्ड्स फेस वॉश है जो कि आपके अंदर की गंदगी को खींचता है, ऐसे करके आता है। अच्छा, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बारह नंबर का, कैल्शियम के परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? चालीस होता है, चौबीस होता है, तेईस होता है, बत्तीस होता है। इसका पोल में हंड्रेड परसेंट आंसर चाहिए, क्योंकि आप ग्रुप डी की तैयारी होने वाले को कम से कम कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान तो याद ही होना चाहिए। अगर किसी का गलत हुआ तो तब समझ लेना कि तुम्हारा क्या होने वाला है कालिया।
भाई मेरे, जब कैल्शियम के परमाणु द्रव्यमान तुमको याद नहीं होगा तो किसका परमाणु द्रव्यमान याद होगा, कैसे ग्रुप डी निकलेगा? तो कम से कम कैल्शियम के परमाणु द्रव्यमान आपको याद रहना चाहिए कि कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है। तो इसमें 100% पोल में चाहिए, सभी के लिए पोल रोके हुए हैं, देखते हैं कितने लोग का आंसर सही होता है। और कुछ ऐसे भी बंदे आते हैं जो कि गलत करते हैं, देखते कौन करते हैं। चलिए, आपको अगर कैल्शियम की बात कहा जाए तो कैल्शियम के एटॉमिक नंबर 20 और एटॉमिक मास कितना होता है, 40 होता है। मतलब परमाणु क्रमांक 20 और परमाणु द्रव्यमान इसके 40 होते हैं। कैल्शियम की अगर बात कहा जाए तो इसे दूसरे वर्ग के दूसरे वर्ग के चौथे आवर्त में रखा गया है, यानी कि टू ए में रखा गया है, यानी कि दूसरे वर्ग के चौथे आवर्त का यह तत्व जो होता है कैल्शियम होता है। अगर पूछे कि किस में, तो कहेंगे कि एस ब्लॉक में, एस ब्लॉक के चौथे आवर्त का दूसरा वर्ग जो होता है वे कैल्शियम होता है। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि कैल्शियम को मतलब कि किसको दूसरे वर्ग के चौथे आवर्त का तत्व है, तो कहेंगे कि कैल्शियम। देखना चाहते हैं तो देखिए यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा कैल्शियम, यही है कैल्शियम। कैल्शियम जो है इसका परमाणु क्रमांक 20 जबकि परमाणु द्रव्यमान 40 होता है। यह आवर्त चौथे आवर्त के दूसरे वर्ग में स्थित है। तो और यह क्या है, एस ब्लॉक है, पी ब्लॉक है और यह डी ब्लॉक है, तो यह एस ब्लॉक के तत्व हैं। तो आपसे पूछे कि कैल्शियम किस ब्लॉक का तत्व है, एस ब्लॉक का। इसे दूसरे वर्ग के चौथे आवर्त में शामिल किया गया है। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौथे आवर्त के दूसरे समूह में मौजूद तत्व कौन सा है, लीजिए तीसरा तेरह नंबर का आंसर कीजिए, देखते हैं इसका भी आंसर हंड्रेड परसेंट चाहिए। देखते हैं कितने लोग ध्यान से सुनते हैं हमको और इसका राइट आंसर कर पाते हैं। चौथे आवर्त के दूसरे समूह में मौजूद तत्व स्कैनेडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, बताओ कौन सा इसका आंसर होगा, बताइए इसका आंसर क्या होगा। चौथे आवर्त के दूसरे समूह में मौजूद होते हैं। पोल में आंसर करेंगे इसका भी हंड्रेड, अभी बताए हैं, जस्ट तुरंत बताए हैं, देखते हैं तब पर भी गलती करेगा, लोग जानते हैं कि तब पर भी गलती करेगा। चलिए अगर तेरह नंबर की अगर बात कहा जाए तो अभी बताएं, क्या बताए हैं, अभी बताए हैं कि जो तेरह आपसे क्या बोला है, चौथे आवर्त के दूसरा समूह, चौथे आवर्त के दूसरा समूह, चौथा आवर्त है, यह क्या है, चौथा आवर्त के दूसरे समूह में कौन है, कैल्शियम। अभी यही तो बोले हैं, एस ब्लॉक के चौथे आवर्त के दूसरे वर्ग में जो रखा गया है वो कैल्शियम रखा गया है, जो कि आपका अगला ही क्वेश्चन बन गया। देखिए इसी क्वेश्चंस को कहते हैं कि डिस्कशंस। अगर आप डिस्कशन सही से सुनेंगे तो उसका आपको अगला क्वेश्चन मिलने ही वाला है, क्योंकि आपसे पूछ सकता है कैल्शियम को किस वर्ग में रखा गया है, तो दूसरे वर्ग में कौन सा ब्लॉक, एस ब्लॉक में कौन से आवर्त के, चौथे आवर्त में, ये सारे के सारे क्वेश्चंस बनेगा। तो जो आपसे पूछा कि चौथे आवर्त के दूसरे समूह में किसको रखा गया है, तो वह है कैल्शियम को, जिसका परमाणु क्रमांक 20 और परमाणु द्रव्यमान 40 होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 14 नंबर कि किस विकल्प का गलनांक पॉइंट और क्वथनांक सबसे अधिक होता है। आपको बताना है कि निम्न से बताना है कि किसका बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट दोनों के दोनों क्या होते हैं, अधिक होते हैं। लिथियम का, फास्फोरस का, आर्गन का या कार्बन का। बताइए कि किसका गलनांक या क्वथनांक जो होता है यानी मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट सबसे अधिक होता है। इसमें देखते हैं, इसमें सभी लोगों का परसेंटेज कम होगा क्योंकि अधिकतर लोगों का यह कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कि इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, सभी लोग बताइए जल्दी से। सभी लोग इसका आंसर बताएंगे, सभी लोग इसका आंसर करिए जल्दी से। क्या होगा 14 का, किस विकल्प में गलनांक और मेल्टिंग पॉइंट और क्वथनांक सबसे अधिक होता है। 14 का आंसर करिए, सभी लोग देखते हैं। चलिए, अगर इसकी अगर बात कहा जाए तो सबसे अधिक गलनांक और मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वे कार्बन का होता है। इसका राइट आंसर सी होगा। अब इसको समझना चाहिए तो समझिए क्या होता है, समझिए। अब क्या होता है ना कि दो चीज होता है, एक होता है धातु और एक होता है अधातु, ठीक है। तो आपको पता है कि ये सारे के सारे जो इधर दिखाई देते हैं आपके, ये सारे जो होते हैं धातु के होते हैं। और जो आपके पूछता है कि धातु जो है पीरियोडिक टेबल के बाएं साइड में, जबकि अधातु पीरियोडिक टेबल के दाएं साइड में रखा गया है। तो इधर जो होता है आपके अधातु, इधर होते हैं धातु। अब क्या होता है कि अगर आपको चलना होगा कि क्या होता है, तो जब आप देखिए, जब आप क्या करते हैं, ऐसे चलते हैं। देखिए जो हरा वाला दिखाई दे रहा है आपका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट को बता रहा है। जो हरा यह साइन दिखा रहा है मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट को बता रहा है। ये सारे के सारे जो दिखाई आपको दे रहे होंगे, ये सारे के सारे क्या हैं, धातु हैं। और यह जो दिखाई दे रहा है अधातु है, कुछ उपधातु के भी इसमें रखे गए हैं, तो ऐसे करके आया है। अब क्या होगा ना कि आप इधर भी चलिएगा तो जो आपका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा और इधर से भी आने पर बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है। मतलब कि धातु से अधातु के तरफ जाते हैं तब पर भी बढ़ता है और अधातु से धातु के तरफ भी आते हैं। मतलब कि आप बाएं से भी दाएं जाते हैं तो बढ़ता है और दाएं से बाएं भी आते हैं तो बढ़ता है। कहाँ तक बढ़ता है, तो जो अधातु उपधातु के जो श्रेणी है यहाँ तक बढ़ता है। तो अधातु जो है इधर आने पर बढ़ते हैं और जबकि धातु को इधर आने पर। तब से पूछ सकता है कि जो धातु है उसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट आवर्त सारणी के बाएं से दाएं जाने पर बढ़ता है, जबकि अधातु को दाएं से बाएं आने पर बढ़ता है। धातु को बाएं से, यह है बायां पक्ष, और यह होता है दाएं। तो बाएं से दाएं जाने पर जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वह बढ़ता है, किसका? तो धातु का। जबकि अधातु का दाएं से बाएं आने पर क्या होता है? बढ़ता है। और बीच में ऐसा होता है, तो बीच में यहाँ पे क्या हो गया? कार्बन हो गया। दिखाते हैं कार्बन कहाँ है। और उसके साथ साथ जब आप नीचे की ओर आते हैं तब पर भी क्या होता है, आपका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? घटता है। ऊपर की यह साइन आपको बता रहा है कि बढ़ता है, यह साइन बता रहा है घटता है। तो कहेंगे कि बाएं से दाएं जाने पर धातु में बढ़ता है, जबकि अधातु में बाएं से दाएं जाने पर घटता है। नहीं समझ में आया, फिर से ध्यान से सुनिए। धातु में बाएं से दाएं जाने पर बढ़ता है, जबकि अधातु में बाएं से दाएं जाने पर घटता है। वही बढ़ता कब है अधातु में? तो दाएं से बाएं आने पर बढ़ता है। तो इस फिगर को आप ध्यान में रखेंगे। यह क्या है, हरा वाला आपको बता रहा है कि अगर आपका बॉइलिंग पॉइंट की अगर बात कहा जाए तो बॉइलिंग पॉइंट बाएं से दाएं जाने पर धातु में बढ़ता है, जबकि अधातु में दाएं से बाएं आने पर बढ़ता है। घटता कब है? तो इसको इधर आने से और इसको इधर आने से, नीचे भी आने से। तो यह देखिए आपको इसमें कौन कौन से तत्व दिए गए थे। देखिए एक तत्व था आपका लिथियम फास्फोरस, क्या होता है लिथियम, फिर होता है फास्फोरस, फिर होता है कार्बन, और एक और तत्व दिया था, एक और तत्व कौन सा था, एक और तत्व कौन सा था देख लेते हैं, आर्गन था। क्या था? आर्गन था। ये आपके क्या है? आर्गन है। और आपको पता है कि हम इधर से जाते हैं तो मेल्टिंग पॉइंट बढ़ता है, और इधर से भी जाते हैं तो मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? बढ़ता है। तो देखिए लिथियम से अगर इधर जा रहे हैं तो मेरा मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाएगा? बढ़ेगा। तो यहाँ तक आते हैं कार्बन, और इधर से भी आने पर क्या होगा? बढ़ता चला जाएगा। तो देखिए लिथियम के अपेक्षा कार्बन में क्या होगा? बड़ा कर देते हैं, एक सेकंड थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, देखिए ठीक है। देखिए यह लिथियम था, कार्बन था, फास्फोरस था, आर्गन था। और आपको पता है कि जब इधर से जाते हैं धातु की श्रेणी में तो बढ़ता है, मतलब कि इस सब का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है इसके अपेक्षा इसका बॉइलिंग पॉइंट अधिक होगा, मेल्टिंग पॉइंट अधिक होगा। तो लिथियम से कार्बन तक गए तो कार्बन का क्या होगा, इधर, क्योंकि इधर से जाने पर इधर बढ़ता है तो लिथियम की अपेक्षा कार्बन का अधिक होगा। जबकि फास्फोरस इधर से आने पे, क्योंकि अधातु है, इधर से आने पे भी बढ़ता है, तो कहेंगे कि फास्फोरस के सॉरी फास्फोरस यहाँ पे है ना, वो फ्लोरीन है, या क्या है फ्लोरीन है, या क्या है फास्फोरस। अगर इधर से भी आते हैं तो बढ़ता है, और यह क्या इधर, तो फास्फोरस ना होके इसका राइट आंसर क्या होगा, आर्गन भी नीचे की ओर आने पर क्या होता है, डिक्रीज होता है, जबकि इधर आने पर बढ़ता है, तो इसका राइट आंसर कार्बन हो जाएगा। तो आप लोग ध्यान में रखेंगे कि बाएं किधर से किधर जाने पर बढ़ता है और किधर से किधर आने पर घटता है। तो धातु में बाएं से दाएं से जाने पर बढ़ता है, जबकि अधातु में दाएं से बाएं आने पर बढ़ता है। वर्ग में कहा जाए तो ऊपर से नीचे आने पर घटता है। यह क्वेश्चन आपके थे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखने से पहले आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन है। हम लोग सुबह में आठ बजे जुड़ते हैं, सुबह में आठ बजे जुड़ते हैं, जो कि जो कल सुबह का जो होगा, सुबह जो आठ बजे होगा वह तीसरा सेट होगा।
तीसरे सेट, क्योंकि आपको तीसरा सेट देखने को मिलेगा, तीसरा सेट आपको जल्द ही देखने को मिलता है। दूसरा सेट आज रात्रि में, आज रात्रि में आप, आज सुबह जो होगा आपको दूसरा सेट मिलेगा देखने को, अगले दिन तीसरे सेट। तो आप लोग का दूसरा सेट के साथ क्या करिए कि जुड़िए, जो दूसरा नंबर सेट है उसका भी बना दिया गया है। तो आप सभी से निवेदन है कि आप लोग भी 8 बजे जुड़िए, क्योंकि सर देखिए कि 45 क्वेश्चन में आपका 25 क्वेश्चन, 20 से 25 क्वेश्चन साइंस का, तो 20 से 25 क्वेश्चन आपका जीके जीएस और करंट अफेयर्स का है। तो जितना वेटेज साइंस का है उतना वेटेज जीके जीएस का भी है। तो आप इसको हल्के में ना लें, नहीं तो हल्का में लेने में चल जाइएगा, जानिए कहाँ जाना है, चल जाइएगा एक ही बार। तो इसलिए सभी चीज़ों को, महत्वपूर्ण चीज़ों को समझते रहिए, सब कुछ को पढ़िए, क्योंकि सभी चीज़ में आप 100% परफेक्ट नहीं कर सकते हैं। आप कभी भी 25 गो साइंस में से 25 नहीं कर सकते हैं, कभी भी मैथ 25 में से 25 नहीं कर सकते हैं, 30 में से 30 नहीं कर सकते हैं, 25 में से 22 कर सकते हैं, 23 कर सकते हैं, 21 कर सकते हैं। तो मान लेते हैं कि 20 से 22 इसमें करिएगा, इसमें 20 से 22 कर लेते हैं, मान लीजिए कि 20 इसमें करते हैं, 20 इसमें करते हैं, 20 इसमें कर लेते हैं, 20 इसमें करते हैं, तो आपका मिनिमम तो 60 हो ही जा रहा है। अगर किसी में अगर बेसी भी कर दे रहे हैं तो 60-65 हो जाएगा। तो इसीलिए सभी में आंसर आपको करना होता है, सभी में स्कोर करना होता है। इसलिए सभी चीज़ों पर आप ध्यान दीजिए, न कि सिर्फ साइंस पे ही और न कि मैथ और रीजनिंग पे ही। तो सभी वस्तु को पढ़ते रहिए, सभी सब्जेक्ट को पढ़ते रहिए। इसलिए आप लोगों के लिए सुबह 8 बजे लेकर प्रतिदिन आ रहे हैं। आपको एमसीक्यू सेशंस के रूप में 30 क्वेश्चन होता है, 10 होता है करंट अफेयर्स और 20 होता है जीके और जीए जीके जो होता है, जीके और जीएस होता है। तो इसमें जुड़ते रहिए। तो 8 बजे आप सभी जुड़िए। इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 15 नंबर, कौन सा यौगिक डबल बॉन्ड बनाता है? प्रोपाइन, प्रोपिनॉल, प्रोपेन या प्रोपीन? बताइए 15 का आंसर क्या होगा। कौन सा यौगिक में डबल बॉन्ड होता है, दोहरे बंध के साथ होता है? आंसर करिए सभी लोग, कौन सा यौगिक जो है दोहरे बंध के साथ होगा? प्रोपीन, प्रोपेनॉल, प्रोपाइन या प्रोपेन। सभी लोग करेंगे आंसर, पोल में आंसर करिए क्या होगा, जल्दी से आंसर करिए सभी लोग। चलिए, अगर इसकी अगर बात कहा जाए कि कौन सा यौगिक डबल बॉन्ड होता है, तो सर आपको पता है एक होता है एल्केन सर, एल्केन, फिर होता है एल्कीन और होता है एल्काइन। एल्केन में सिंगल बॉन्ड सबको पता होता है, क्या होता है? Single bond. एल्कीन में डबल बॉन्ड और एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होता है, सबको पता है। एल्केन का सूत्र C N H two N plus two होता है, जबकि इसका C N H two N होता है, जबकि इसका C N H two N minus two होता है।
आपसे डबल बॉन्ड पूछा है तो डबल बॉन्ड किसमें, क्योंकि एल्केन के जो श्रेणी के होंगे उसमें तो सिंगल बॉन्ड होगा और जो एल्कीन श्रेणी के होंगे वही से डबल बॉन्ड होगा। तो आपको इसमें से छांटना था कि कौन सा एल्कीन श्रेणी का है। अगर एल्कीन श्रेणी का जो होगा उसी में डबल बॉन्ड होगा। प्रोपेन या तो एल्केन समूह का होगा, इसमें सिंगल बॉन्ड होगा। प्रोपाइन जैसे कि एल्कीन, एल, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, तो यह प्रोपाइन, इसका मतलब इसमें ट्रिपल बॉन्ड होगा, तो कहेंगे कि यह ट्रिपल बॉन्ड के साथ जुड़ा है। जबकि प्रोपीन, एल्कीन, प्रोपीन मतलब कि यह क्या है, डबल बॉन्ड के साथ है, तो यह क्या है, एल्कीन श्रेणी का है, जबकि यह एल्काइन श्रेणी का है, जबकि यह क्या है, एल्केन श्रेणी का है। तो एल्केन में सिंगल बॉन्ड, एल्कीन में डबल बॉन्ड, एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड, तो प्रोपेन, प्रोपीन और यह होता है प्रोपाइन। प्रोपेनॉल जो होता है यह एल्कोहल समूह से होता है, जो कि एल्कोहल समूह को जोड़ के बनाया गया है। एथिल एल्कोहल जो होता है एल्कलिक समूह के रूप में जोड़ के बनाया गया, तो ये नहीं है। तो आपसे पूछा था कौन सा यौगिक डबल बॉन्ड होगा, तो प्रोपीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, पंद्रह नंबर विकल्प में सबसे तन्य धातु कौन सा है, इसका पोल में आंसर करेंगे, क्योंकि हल्का क्वेश्चन होता है तो जल्दी से टिप देते हैं, जल्दी से मत टिपिए, ध्यान से देखकर आंसर करिए कि सबसे तन्य धातु कौन सा होता है। C U A L A U A G मतलब कि तांबा, एल्यूमिनियम, सोना और चांदी में आंसर करिए क्या होगा सबसे तन्य धातु। ये भी क्वेश्चन सबसे गलती नहीं होना चाहिए, इस सब क्वेश्चंस में आपको एक्यूरेसी के साथ सही आंसर करना होता है। चलिए, अगर आपसे पूछे कि सबसे तन्य धातु कौन होता है, सबको पता है कि जो सोना होता है सबसे तन्य धातु और सबसे आघातवर्ध्य धातु होता है। आपको बताना है कि सबसे कम अभिक्रियाशील है, निम्न में से छांटना था अभिक्रियाशील मैग्नीज, मैग्नीशियम, हाइड्रोजन, पारा या एल्यूमिनियम होता है। बताइए सबसे कम अभिक्रियाशील कौन होता है। और अभिक्रियाशील के लिए आपको एक दिखाए थे, आपको एक चार्ट दिखाए थे जो कि अभिक्रियाशील के लिए, और बोले थे कि आप लोग याद कर लीजिएगा कि कौन सा, कौन अधिक अभिक्रियाशील है और कौन सबसे कम अभिक्रियाशील है, उसके लिए एक आपको चार्ट दिखाए थे। तो सत्रह का आंसर करिए भाई, जाते जाते लाइक भी करते रहो। अब भाई आज सत्रह दिन से हो गया लेकिन लड़का नहीं बढ़ रहे हैं, क्या अच्छा नहीं लग रहा है सेशन? सेशंस नहीं अच्छा लग रहा है? बच्चे क्यों नहीं जुड़ रहे हैं? और ये दोस्तों को भी जोड़िए, कम से कम बीस पच्चीस तीस लोग हों ताकि अच्छा लगे करने में भी। तो संख्या दो दो करके बढ़ाइए, जैसे कि प्रत्येक रोज सेट करके बढ़ा रहे हैं, एक एक सेट रोज बढ़ रहे हैं, सत्रह आज सेट कर रहे हैं, सत्रह दिन से लगातार मेहनत कर रहे हैं, तो आप लोग भी संख्या बढ़ाते रहिए और शुरू से अंत तक जुड़े रहिए। चलिए, कौन सा कम अभिक्रियाशील है? तो पारा जो होगा सबसे कम अभिक्रियाशील होगा। जो सबसे अभिक्रियाशील तत्व है, देखिए इसका क्या है कुछ, जो कि आपको इन तत्वों को रखना ही रखना है, अगर इन तत्वों को याद रख लेंगे तो आपका बन जाएगा। देखिए क्या होता है, पोटेशियम सबसे अधिक अभिक्रियाशील, यह तीर दिखा रहा है कि सबसे मोस्ट जो होता है, सबसे अधिक जो रिएक्शन करता है, सबसे अभिक्रियाशील तत्व potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, carbon, zinc, iron, tin, lead, hydrogen, copper, silver, gold. ये सारे के सारे अगर आप याद रख लेते हैं कि यह सारे के सारे जो हैं इनका क्रम है, तो क्रम में कहेंगे कि यह तीन को तो आपको कम से कम इतना याद रखना होता है पोटेशियम, क्योंकि अगर इतना याद रख लेते हैं तब पर भी बन जाएगा। Potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, carbon, कम से कम इतना याद रखिए। तो इसके लिए तो ट्रिक है भी क्या है, please stop calling me a careless. कोई व्यक्ति बोल रहा है कि प्लीज स्टॉप, मतलब कि कोई लड़का है या लड़की है, मान लेते हैं कोई लड़का किसी लड़की को कह रहा है कि please stop calling me a careless, या कोई लड़की बोल रही है किसी लड़के को कि please stop calling me a careless, कम से कम इतना याद रखिए, please stop calling me a careless. Please से प से प्लीज, प से पोटेशियम, स्टॉप से सोडियम, कॉलिंग से कैल्शियम, एम से मैग्नीशियम, ए से एल्यूमिनियम और कार्बन। ये क्या है, क्रम है, इसको याद रखिए कि सबसे अधिक होता है। उसके बाद zinc, iron, tin, lead, hydrogen, copper, silver, gold, ये सारे के सारे क्या हैं, तो सबसे अधिक अभिक्रियाशील तत्व पोटेशियम, सबसे कम क्रियाशील तत्व गोल्ड होता है, यानी सोना होता है। तो आपके ऑप्शन में क्या क्या थे, तो देखिए आपके ऑप्शन में थे मैग्नीस, मैग्नीशियम, क्या थे आपके ऑप्शन में थे मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम मार लीजिए। उसके बाद आपके ऑप्शन में क्या थे, मैग्नीशियम के बाद हाइड्रोजन और एल्युमिनियम पारा, हाइड्रोजन एल्युमिनियम पारा। तो देखिए हाइड्रोजन कहाँ दिखाई दे रहा है, हाइड्रोजन यहाँ पे है हाइड्रोजन, उसके बाद एल्यूमिनियम है, उसके बाद पारा, तो पारा कहीं नहीं दिखाई दे रहा है, इसका मतलब कि वो भी इन्हीं के बीच में होता है। तो सबसे कम जो होगा मैग्नीशियम तो होगा नहीं, एल्यूमिनियम होगा नहीं, हाइड्रोजन होगा नहीं, और यह सारे के सारे क्या हैं, क्रम दिखाए गए हैं। तो पारा में जो होता है सबसे कम अभिक्रियाशील होता है, तो कहेंगे कि निम्न में सबसे कम अभिक्रियाशील जो होगा वे पारा होते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अठारह नंबर क्वेश्चन कि रेगिस्तानी पौधे की बाह्य त्वचा में एक मोटी मोम पर, मोम की परत होती है, उसको क्या कहते हैं? पैक्टिन, क्यूटिन, सेलुलोज, लिग्निन, बताइए क्या होता है? कि रेगिस्तानी पौधे की जो बाह्य त्वचा के में होता है, जिसे बाह्य त्वचा को एपिडर्मिस कहा जाता है, की मोटी परत होती है, उसको क्या कहते हैं? क्यूटिन, पैक्टिन, सेलुलोज या लिग्निन। सभी के सभी लोग पोल में आंसर करिए, पोल में आंसर करिए सभी लोग, क्या होगा मोर भाई, सभी लोग आंसर करो।
भाई इस बात सोचे कि सभी लोग हो जाता तो मज़ा आ जाता, जितने भी लोग हैं सभी लोग का एक साथ हो जाता तो मज़ा आ जाता कि हाँ एक बार हुआ है, सभी लोग को इस ग्रुप के साथ जुड़े थे और इस ग्रुप के सभी जितने भी लोग हैं सभी के सभी लोगों का हुआ है, तो एक बार बताइए। देखिए अगर रेगिस्तान की अगर बात कहा जाए कि जो रेगिस्तान के पौधे की जो बाह्य त्वचा होता है, बाह्य त्वचा को एपिडर्मिस कहा जाता है, तो जो एपिडर्मिस होता है यह क्यूटिन के कारण, क्यूटिन की एक मोटी मोमी परत के कारण से होता है। अब क्या होता है ना कि जो रेगिस्तान के पौधे होते हैं, जो रेगिस्तान में होता है, वह क्यूटिन क्या करता है, एक मोम के जैसा पतला परत चढ़ा देता है, क्योंकि रेगिस्तान में आपको पता है कि पानी की कमी होती है और ये मान लीजिए कि यह पत्ता है, मतलब कि जो उसकी पत्ती है उस पर क्या करता है, ऊपर मोम के जैसा क्या करता है, पतली परत चढ़ा देता है। पतली परत इसलिए चढ़ाता है क्योंकि अगर इस पे जब सूर्य की प्रकाश पड़े तो जो इसमें जल की मात्रा हो वाष्पित न हो, उसको वाष्पित करने से रोकता है ताकि पानी अधिक दिनों तक क्या रह सके, रहे और मुरझाए ना। तो यह पौधे को बचाने के लिए पानी कम से कम हो सके, क्यूटिन क्या करता है कि मोम, मोटी मोम जैसी परत होती है और यह वाष्पीकरण के दर को कम करता है, जिससे कि बाह्य जल स्तर बनी रहे, मतलब कि जो उसमें जल स्तर हो बनी रहे। मोटा मोटी यह समझिए ना कि यह जो क्यूटिन होता है, जो पत्ता पत्ती होगा ना, पत्ती के ऊपर क्या करेगा, पतली परत मोम जैसा चढ़ा देगा, और जो मोम जैसा पतली परत चढ़ा देगा तो यह मोम जैसा पतली परत क्या करेगा ना कि जो आपके पत्ती के अंदर जो जल होता है उसको वाष्पित नहीं होने देता है, उसका वाष्पीकरण नहीं हो पाता है। तो आपसे पूछे कि पौधे की बाह्य त्वचा में एक मोटी मोम जैसी परत जो होती है उसको क्यूटिन कहते हैं। क्या कहते हैं? क्यूटिन कहते हैं। या लिग्निन जो होता है, लिग्निन के कारण जो होता है, आप जब पेरेन्काइमा कोलेनकाइमा पढ़ते हैं तो लिग्निन के कारण क्या होता है, मजबूती मिलता है। जो आपका मजबूती आता है ना तो उसमें मजबूती लिग्निन के कारण से होता है, तो कभी बता देंगे। सेलुलोज तो पता है और पैक्टिन भी पता होगा आप सबों को। अगले आते हैं उन्नीस नंबर की ओर। उन्नीस नंबर, पुनर्जनन का अर्थ क्या होता है? पुनर्जनन का अर्थ क्या होता है? आप सभी बताएंगे कि पुनर्जनन का अर्थ क्या होता है। खोए हुए हिस्से को प्रतिस्थापन करना, छोटे खंड के जीव को पूर्ण रूप से शरीर में लाना, शरीर का निर्माण करना, कलिकाओं का निर्माण करना, उपरोक्त विकल्प में से सभी। बताइए कि पुनर्जनन का अर्थ क्या है। आपको अर्थ बताना है क्या है कि पुनर्जनन का अर्थ क्या होता है। तो एक बार सभी लोग इसका आंसर करिए, पोल में जो पोल है उसका आंसर करिए। और सुबह वाला सेशंस में जरूर जुड़िए। जो सेट दो नंबर सेट जो बनाया है, जो दूसरा नंबर सेट है, कल का जो सेट होगा, जो सुबह में सेट होगा, वह इतना शानदार सेट बना है। आपका टाइम बहुत कम लैप्स किए हैं, आपको पॉइंट वाइज पॉइंट डिस्कशन किए हैं और उसमें आपको गजब फील आएगा, क्योंकि क्वेश्चंस में अब कल वाला सेशंस में जरूर जुड़ के देखिए, कल मज़ा नहीं आया तो छोड़ दीजिएगा, क्योंकि कल बहुत बेहतरीन तरीके से उसको सजाए हैं, उसका डिस्कशन भी बनाए हैं, और उसको क्योंकि आपको लगेगा कि हाँ यह परीक्षा उपयोगी क्वेश्चन है, क्योंकि वैसे ही क्वेश्चन डाले गए हैं जो कि आपके परीक्षा उपयोगी जैसे क्वेश्चन है। तो पुनर्जनन का अर्थ क्या होता है? तो छोटे खंड के जीव को, जो छोटे खंड से जीव पूरे शरीर का निर्माण करता है पुनर्जनन में, अपने को विघटित करके खंड जो होते हैं छोटे जीव का निर्माण करते हैं। अगले क्वेश्चन में बडिंग की प्रक्रिया प्रजनन के लिए पुनर्जनन की कोशिकाओं का उपयोग कौन करता है? खमीर, प्लेनेरिया, अमीबा या हाइड्रा। 20 नंबर का आंसर करिए कि जब बडिंग होता है उसमें प्रजनन के लिए पुनर्जन्म की जो पुनर्जन्म कोशिकाओं का उपयोग करता है कौन? तो 20 नंबर का आंसर सभी लोग जल्दी से करेंगे कि 20 का राइट आंसर क्या होगा, सभी लोग आंसर करिए कि बडिंग की प्रक्रिया में प्रजनन के लिए पुनर्जनन की कोशिकाओं का उपयोग होता है, खमीर के लिए, प्लेनेरिया के लिए, अमीबा के लिए, हाइड्रा के लिए। तो चलिए अगर इसकी अगर आंसर की बात कहा जाए तो जो बडिंग की प्रक्रिया में जो प्रजनन के लिए पुनर्जनन करता है उसका राइट आंसर होता है हाइड्रा। हाइड्रा में प्रचलन जो होता है वे मुकुलन विधि द्वारा या पुनर्जनन विधि के द्वारा होता है। तो कहेंगे कि हाइड्रा जो है उसमें बडिंग की प्रक्रिया प्रजनन के द्वारा होता है, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 21 नंबर, कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? एड्रेनलिन, जिबरेलिन्स, ऑक्सिन, एबिसिसिक एसिड यानी कि एबिसिसिक अम्ल। बताइए 21 का राइट आंसर क्या होगा? पोल में सभी लोग आंसर करेंगे और जो लोग लेट से जुड़े हैं आपसे निवेदन है, आप मेरे भाई, आप मेरे दोस्त, आप सभी से निवेदन है कि आप लोग समय से जुड़िए। 9 बजे रात्रि 9 बजे साइंस वाले में, जबकि 8 बजे सुबह जो स्टैटिक्स का जो चल रहा है उसमें जुड़िए भाई। इसमें 25 क्वेश्चन और उसमें 30 क्वेश्चन मिलेगा आपको, और टोटल मिला के एक दिन में आपको 55 क्वेश्चन कराए जाएंगे और 55 के 55 क्वेश्चन आपके ग्रुप डी उपयोगी क्वेश्चन होंगे। तो आप लोग जुड़िए, दिन भर पढ़िए, 2 घंटा निकालिए टेस्ट देने के लिए, बाकी आप लोग दिन भर पढ़ते रहिए, उससे कोई मतलब नहीं है। तो आप लोग सुबह और रात्रि में 9 बजे, जैसे कैप्सूल होता है ना, डॉक्टर कहता है कि एगो सुबह लेना है एगो शाम, तो सुबह में टैबलेट लीजिए किसका, जी के जी एस का, और रात में टैबलेट लीजिए किसका, साइंस का। तो पादप हार्मोन नहीं है, तो आप सबों को पता है कि एड्रेनलिन जो है यह पादप हार्मोन नहीं है, जबकि जिब्रेलिन्स, ऑक्सिन और एबिसिसिक जो होता है यह पादप हार्मोन है। जिब्रेलिन्स भी पादप हार्मोन है, ऑक्सिन्स भी और एबिसिसिक एसिड।
जिब्रेलिन्स की खोज कुरसोवा ने किया था, ऑक्सिन्स खोज डार्विन ने, जबकि एबीसीसी खोज के सैंडी एंड कोट के द्वारा किया गया था। और एड्रेनलिन जो है यह पादप हार्मोन नहीं है, यह क्या है, एक जंतु हार्मोन है जो कि हम लोगों से स्रावित होता है। तो पादप हार्मोन आपसे यही था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारे कानों में उपास्थि के कारण जो एक प्रकार के संयोजी ऊतक है, कानों को मोड़ा जा सकता है, कौन से उपास्थि को, मतलब कानों में कौन से उपास्थियों की उपस्थितियों के कारण, मतलब कौन सी उपस्थिति के कारण संयोजी ऊतक बनते हैं, बताइए। जिससे कान को मोड़ सकते हैं, कान को मोड़ते हैं हड्डी नहीं टूटता है, क्या होता है उसमें, कौन सा हड्डी होता है? सिराव होता है, हड्डी होता है, स्नायु होता है या उपस्थि होता है। उपास्थि को हिंदी में क्या बोलते हैं, कार्टिलेज बोलते हैं। हड्डी को बोन्स। तो आपको बताना है कि कौन सा आंसर होगा, जल्दी से आंसर करिए सभी लोग कि हमारे कान में जो मुलायम होता है, जो हड्डी होता है, उसको क्या कहते हैं? हड्डी कहते हैं, उपास्थि कहते हैं, सिराएं कहते हैं, स्नायु कहते हैं। तो देखिए जो हमारे कान में उपस्थ जो उपस्थिति के कारण जो होता है वो उपास्थि होता है, जो कार्टिलेज होता है यह मुलायम होता है। आपको जहाँ जहाँ मुलायम हड्डी की काम होगी ना वहाँ पे कार्टिलेज होता है, इसलिए इसका राइट आंसर कार्टिलेज होता है। आपको पता है कि अस्थि से अस्थि के जोड़ के को क्या बोलते हैं, लिंगामेंटस बोलते हैं, और लिंगामेंटस को स्नायु, जबकि अस्थि से मांसपेशी को टेंडन बोलते हैं और टेंडन को बोलते हैं हिंदी में कंडरा। टेंडन को कंडरा, जबकि लिंगामेंटस को स्नायु बोलते हैं। हड्डी आपको पता है, सिराएं जो कि रक्तवाहिनियां सिराएं होता है, धमनी और सिराएं उसमें होता है, वे होता है। निषेचित अंड में युग्मज किसमें समिष्ट हो जाते हैं? जो निषेचित अंड होते हैं, जब निषेचित हो जाते हैं अंड तो युग्मज जो होते हैं किसमें समिष्ट हो जाते हैं? अंडाशय में, योनि में, गर्भाशय में, गर्भाशय ग्रीवा में। तो तेईस नंबर का आंसर करिए सभी लोग। निषेचित अंड में युग्मज किसमें समिष्ट हो जाते हैं? अंडाशय में, गर्भाशय में, योनि में या गर्भाशय ग्रीवा में? तो सभी लोग इसका आंसर करिए, क्या होगा? तेईस नंबर का आंसर करिए सभी लोग। चलिए जल्दी से आंसर करिए इस सभी लोग इसी का, इसका आंसर बताइए क्या होगा। पोल में आंसर करिए सभी लोग। देखिए अगर निषेचित अंड जो होता है, युग्मज जो होता है, समिष्ट हो जाते हैं किसमें, तो वो हो जाते हैं गर्भाशय में। किसमें हो जाते हैं? गर्भाशय में हो जाते हैं। तो देखिए अगर हम मादा जनन तंत्र की अगर बात कहें कि जो मादा जनन तंत्र कौन कौन से होते हैं, तो यह देखिए होता है, यह होता है आपके अंडाशय। दोनों तरफ पूछता है कि अंडाशय कितने पाए जाते हैं, एक जोड़ी। अंडाशय कितने होता है, एक जोड़ी। और यह जो आपको दिखाई दे रहा है अंडाशय वाहिनी, अंडाशय वाहिनी जिसे ही आप लोग क्या कहते हैं, अंडाशय वाहिनी को जिसे फोलिपियन ट्यूब, फोलोपियन ट्यूब जिसे कहा जाता है, अंडाशय वाहिनी जिसे फोलोपियन ट्यूब होता है, यह अंडवाहिनी होता है जो कि अंडाशय को ले जाता है। फोलोपियन ट्यूब के माध्यम से क्या करता है, ले जाता है। और यह क्या होता है, योनि। योनि के माध्यम से जब शुक्राणु प्रवेश करते हैं फोलोपियन ट्यूब में, तो यहाँ पे अंडाणु और शुक्राणु का क्या होता है, निषेचन होता है। तो आपसे पूछता है कि अंडाणु और शुक्राणु का निषेचन कहाँ होता है, तो फोलोपियन ट्यूब में। अब निषेचित अंड होने के बाद जब निषेचित हो जाते हैं तो निषेचन के बाद जो इसका गर्भाशय होता है वह गर्भाशय में आके हो जाते हैं। तो कभी कभी पूछता है कि जो गर्भाशय होता है, गर्भाशय का आकार कैसा होता है, तो नाशपाती आकार का होता है। और यह गर्भाशय बहुत सारी क्रियाओं को, जैसे कि कहेगा कि जो गर्भाशय होता है, ध्यान से सुनिए, गर्भाशय मादा जनन तंत्र का एक अंग होता है और जो मासिक धर्म, गर्भ धारण करने में तथा प्रसव सहित कई प्रजनन के कार्य में करता है। तो जो गर्भाशय होता है प्रजनन तंत्र में, यह कई कार्यों को करता है, जैसे कि जो मासिक धर्म होता है, गर्भाशय धारण और प्रसव सहित जो अन्य क्रियाएं हैं वे सारे के सारे आपके गर्भाशय के द्वारा ही किया जाता है। आप पूछे कि यह हार्मोनल का भी कभी-कभी यह हार्मोन सिक्रेशंस भी करता है। जब अंड निषेचित हो जाए तो अलग क्या होता है ना कि अलग अलग, जैसे कि रिलैक्सिन्स हुआ, ठीक ना, रिलैक्सिस टाइप के हार्मोन्स जो होता है, ये सारे के सारे हार्मोन्स क्या करता है, स्रावित करता है। तो जो अंडाशय होता है यह बहुत सारे, जो गर्भाशय होता है बहुत सारे कार्यों को करता है। तो पूछे कि गर्भाशय में जो होता है यह मासिक धर्म में भी, या जो बच्चे को गर्भा बच्चे को क्या करना है, स्थान देने के लिए, जब अंड जो हो जाएगा, अंड क्या, तो जब शुक्राणु और अंडाणु निषेचित हो जाते हैं, जो अंड के रूप में हो जाता है, अंड फिर जाके गर्भाशय में हो जाते हैं और गर्भाशय में यह धीरे धीरे विकसित होने लगते हैं और अंड विकसित होकर निषेचित अंडाणु जो होते हैं गर्भाशय में ही भ्रूण का रूप लेते हैं। निषेचित अंड गर्भाशय में भ्रूण का रूप लेता है और यह भ्रूण जो होता है यह भ्रूण को स्थान देने का माध्यम करता है। तो आपसे पूछे कि आपसे क्वेश्चन पूछे कि जो निषेचित अंड हैं युग्मज के किसमें समाविष्ट हो जाते हैं, तो जो अंड होता है वह गर्भाशय में स्रावित हो जाता है। गर्भाशय ग्रीवा जो होता है, जहाँ से गर्भाशय का मुंह है, देखिए जो यह गर्भाशय दिखाई दे रहा है, यह गर्भाशय यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो जो यह गर्भाशय का जो ग्रीवा है, जो यह गर्भाशय ग्रीवा होता है, यह होता है गर्भाशय ग्रीवा, जो कि यह होता है। तो पूछता है गर्भाशय ग्रीवा का है, तो जहाँ से गर्भाशय में प्रवेश होता है उसको गर्भाशय ग्रीवा कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 24 नंबर, हृदय मेम्ब्रेन झिल्ली दो परतों से ढका होता है, इस झिल्ली को क्या कहते हैं? जो हृदय मेम्ब्रेन झिल्ली होता है दो परतों से ढका होता है, इन झिल्लियों को क्या कहते हैं? Pulmonary membrane, pericardial membrane, systematic membrane या प्रीकैम्बियल मेम्ब्रेन, बताइए क्या होता है? हृदय बताइए कि हृदय में जो झिल्ली होती है उसको क्या कहते हैं? सभी लोग आंसर करेंगे क्या होता है।
चौबीस नंबर का पोल में आंसर करिए सभी लोग। चलिए, अगर इसका आंसर की अगर बात कहा जाए कि हृदय मेम्ब्रेन में दो परतों से ढका होता है उस झिल्ली को क्या कहते हैं, तो यह पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन होता है। कौन सा होता है? तो पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन होता है। तो आपसे पूछे कि जो हृदय में जो झिल्ली पाए जाते हैं कौन सा झिल्ली होता है, तो पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन होता है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन होता है, क्योंकि हृदय जो होता है आपके हृदय में दो झिल्ली, दो पतली जो झिल्ली होता है इसके अंदर पेरिकार्डियल द्रव होता है, पेरिकार्डियल द्रव और जो झिल्ली पाया जाता है इसको पेरिकार्डियल झिल्ली या पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन कहा जाता है। यह झिल्ली और यह द्रव क्या होता है, तो जब आपका, जब आपका जो हड्डी होता है उसको क्या बोलते हैं, जो छाती वाला हड्डी होता है उसको बोला जाता है, ध्यान में नहीं आ रहा है, कुछ बोला जाता है, उससे चोट न लगे इसके लिए एक पेरिकार्डियल। तो आपको याद रखना है कि जो दो परतें होती हैं उनको किस नाम से जाना जाता है, पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन के नाम से जाना जाता है, पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन के नाम से जाना जाता है। पुलोमेनरी मेम्ब्रेन जो होता है यह आपको फेफड़े में देखने को मिलता है, जो फेफड़े की जो झिल्ली होता है उसमें बना होता है, तो ये आपके फेफड़े का है, जबकि पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन जो होता है हृदय का होता है। अगले क्वेश्चन और इस क्वेश्चन, इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है कि कौन सा गुण द्विबीजपत्री पौधे का एक गुण नहीं है, कौन सा एक गुण है जो द्विबीजपत्री में नहीं पाए जाते हैं। तो आप बताइए कि कौन सा गुण है जो कि ये दो बीजपत्री में नहीं पाए जाते हैं। जालीदार सिरा संरचना होना, रेशेदार जड़ होना, मुख्य जड़ होना, द्विबीजपत्र होना। तो 25 का आंसर करिए सभी लोग, पोल में आंसर करिए, कोई नहीं भागेगा। लास्ट का इसका डिस्कशन है, डिस्कशन सुन के जाइएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है और सबसे वीवीआई क्वेश्चन यहाँ से बनता है, इसलिए जल्दी में न रहेंगे, जल्दी में भागने का कोशिश न करेंगे। देखिए जो डाइकोट होता है मोनोकोट होता है, तो दो बीजपत्री पौधे में कौन सा गुण नहीं होता है, तो यह जालीदार संरचना का होता है सिरा, ठीक है। इसका मुख्य जड़ भी होता है और दो बीजपत्र होता है, तीनों के तीनों होता है। जबकि रेशेदार जो जड़ होता है यह एक बीजपत्री में, एक बीजपत्री में या मोनोकोट में होता है। आपको दिखाते हैं मोनोकोट और डाइकोट। यह देखिए डाइकोट के पौधे हैं, मतलब कि यह जो होता है आपका द्विबीजपत्री के पौधे होते हैं। जो द्विबीजपत्री के पौधे होते हैं इनमें जो जड़ होता है, देखिए जो जड़ होता है यहाँ से निकला, फिर यहाँ से करके यहाँ से आया, यह आपको जड़ दिखाई दे रहा है। इसका जड़ जो होता है रूट्स के, और इसका जो जड़ होता है गोलाकार रूप में होता है। देख रहे हैं आपको ऐसा जड़ कुछ दिखाई देगा, जिसका जड़ ऐसे दिखाई देगा देगा उसका मान लीजिएगा कि वे क्या है, द्विबीजपत्री।
पत्ती से कैसे पहचानिएगा, तो पत्ती जो होता है, पत्ती अगर ऐसे बना रहता है तो उसके बीच में ऐसे करके ऐसे ऐसे करके देखते हैं रहता है, तो जिस पत्ती में ऐसे करके रहता है तो पहचान सकते हैं कि वह भी क्या है, द्विबीजपत्री है। या तो आप उसके जड़ से पहचानिए, अगर यहाँ से एक कनखा निकलकर उस कनखे से फिर फूटता चला जाए तो यह जो होगा द्विबीजपत्री होगा। या पत्ती से पहचानना होगा तो आपको ऐसे करके काटा रहेगा, वे होता है द्विबीजपत्री। तो आप उसके जड़ से भी पहचान सकते हैं और उसके पत्ती से भी पहचान सकते हैं। यह होता है आपके क्या, द्विबीजपत्री का। जबकि एक बीजपत्री को दिखाते हैं आप, देखिए देखिए यह है मोनोकोट और यह होता है डाइकोट। जो घास आप देखते हैं ना, कुछ घास ऐसे होते हैं, तो आप देखिएगा ना कि जहां से निकलेगा ना उसका सिरा वहीं से सब निकलेगा। यह क्या होगा, सब वहीं से निकलेगा। जबकि आप यहाँ से देख रहे हैं कि एक मूल जड़ निकल रहा था और यहाँ से फिर एक कनखा फूटा, यहाँ से एक कनखा, फिर यहाँ से एक कनखा, फिर एक यहाँ से, यानी कि एक नीचे की ओर आ रहा था उससे फूट रहा था, जबकि यहीं से सभी के सभी क्या हो रहे हैं, निकल रहे हैं। तो यह जो होता है घास में जो कि मोनोकोट होंगे आपको जड़ ऐसे देखने को मिलेगा, जो कि डाइकोट होते हैं उसमें टेप रूट मिलता है, मतलब कि जो गोलाकार रूप में जड़ मिलता है। तो आप जड़ से भी देख सकते हैं। तो जिसका जड़ में अगर आपको ऐसा दिखाई देगा, जिसका जड़ ऐसा दिखाई देगा वे होंगे द्विबीजपत्री, और जिनका जड़ ऐसा दिखाई देगा उसको हम क्या बोलेंगे, एक बीजपत्री। तो अधिकतर घास आपको इसी तरह दिखाई देता है, वे होते हैं एक बीजपत्री। और जिसके जड़ आपको कुछ ऐसे रूप में दिखाई दें जो कि एक जड़ के रूप में ऐसे कनखा फूटा हुआ दिखाई दे, वे होता है द्विबीजपत्री। और फिर दूसरा पत्ती से हम लोगों को पहचानना होता है, तो जो पत्ती होगा द्विबीजपत्री में वो ऐसे करके क्या होता है, ऐसे ऐसे रहता है, जबकि एक बीजपत्री में होगा ना तो वे डायरेक्ट ऐसे रहेगा और कुछ नहीं रहेगा, बस ऐसे कर देगा, ऐसे निकले रहेगा, मतलब कि जैसे तरह। अब इसमें बीच में ऐसे कनखा नहीं रहेगा, जैसे कि ऐसे इसमें धारी धारी रहता है और जबकि इसमें धारी धारी नहीं रहता है। तो पत्ती से भी आप पहचान सकते हैं एक बीजपत्री है या द्विबीजपत्री है, जिसमें ऐसे पत्ती रहेंगे ऐसे जड़ रहेंगे द्विबीजपत्री, जिसमें ऐसे जड़ होंगे और ऐसे पत्ती होंगे उनको एक बीजपत्री कहा जाता है, उसको एक बीजपत्री कहा जाता है। तो ये क्या थे आज के क्वेश्चन थे। तो आज हमने, आज हम लोगों ने अपने समय से भी खत्म कर लिया है। तो ये क्या थे आज के क्वेश्चन थे। तो आपसे पूछा था कि क्या होता है, तो जालीदार जड़ की होता है, रेशेदार नहीं, यह होता है जाली आकार का, रेशेदार मोनोकोट में होता है क्योंकि इसमें मुख्य जड़ और दो बीजपत्र भी होते हैं। तो मुख्य जड़ में जालीदार संरचना होती है, दो बीजपत्र होता है, जबकि रेशेदार जड़ नहीं होता है। रेशेदार जड़ मोनोकोट यानी एकल बीजपत्री में होता है। ये क्या थे आपके आज के सत्रह नंबर का, सत्रह नंबर सेट का जो था यह लास्ट क्वेश्चन था। तो सुबह में सेट नंबर दो के साथ जुड़िए, जो सेट नंबर दो है उसमें जुड़ना जुड़िए सुबह आठ बजे। तो फिर से मिलते हैं हम लोग सुबह कल आठ बजे मॉर्निंग के सेशंस में। सबसे बेहतरीन क्वेश्चंस का संग्रह किया गया है, तो आप लोगों से निवेदन है कि आठ बजे जरूर जुड़िए और नौ बजे रात्रि में आप लोग जुड़ते हैं। इसी प्रकार जुड़ते रहिए और अपने दोस्तों को भी जोड़ते रहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। आज था सेट नंबर सत्रह। फिर कल हम लोग रात्रि नौ बजे अठारह सेट के साथ, अठारहवें नंबर सेट के साथ जुड़ेंगे। इसके साथ साथ आप लोग जो पहली बार इस चैनल के साथ जुड़े होंगे वे लाइक कर देंगे। जितने लोग जुड़े हैं लाइक और शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब भी करेंगे। जो पहले बार हैं सब्सक्राइब करते जाइए, क्योंकि सब्सक्राइब को तो बोलते नहीं हैं, तो सब्सक्राइब मन में आए तो करिए, नहीं तो नहीं करिए, क्योंकि आपकी मन की है। मेरा काम है पढ़ा देते हैं आपको, लाते हैं मेहनत करके, बहुत मेहनत लगता है बनाने में, तो आप लोग भी थोड़ा मेहनत को समझिए और लाइक भी करते रहिए और और ही दोस्तों को भी जोड़िए। तो चलिए इसी के साथ गुड बाय, गुड नाइट, शुभ रात्रि, बाय बाय।